हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। ठीक है, तो मैं हूँ विजेता, आपकी biology टीचर, और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अपने नए चैप्टर के ऊपर जिसका नाम है मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव, यानी कि जिसको हम क्या कहते हैं, Microbes in Human Welfare. ठीक है, अब जैसे कि हमने लास्ट चैप्टर में बात करी थी कि जो सूक्ष्म जीव हैं यानी कि जो माइक्रोब्स हैं वो क्या काम करते हैं, वो काम करते हैं भाई बीमारियां फैलाने के। लेकिन हम इंसान कैसे हैं, हम बहुत चालू होते हैं। ठीक है, हमने क्या किया, हमने सोचा कि हाँ तुमने हमारे को क्या है बीमार किया, तुमने इतनी सारी बीमारियां फैलाई, चलो क्यों ना हम भी तुम्हारा इस्तेमाल करते हैं अपने अच्छे के लिए, अपने कल्याण के लिए, वेलफेयर के लिए। तो इंसान ने यही काम किया। इंसान ने क्या किया, उन सूक्ष्म उन सूक्ष्म जीवों को पकड़ा और अपने अच्छे के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं और समझते हैं सबसे पहले इस चैप्टर को कि चैप्टर हमसे क्या कहना चाहता है। तो चैप्टर हमको क्या बोल रहा है, हम्म चैप्टर बोल रहा है कि भाई हमारा, मेरा नाम क्या है, मेरा नाम है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, ठीक है, जिसको हम कहते हैं Microbes in Human Welfare. तो यहाँ पर दो चीजें आ रही हैं, एक आ रही है आपकी मानव स्वास्थ्य एवं रोग, जो हमने अपने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, जिसके बारे में कि यहाँ पर जो रोग थे वो कौन फैला रहा था, सूक्ष्म जीव फैला रहे थे क्या, और ये क्या थे, बहुत ज्यादा हानिकारक थे। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये जो सूक्ष्म जीव हैं, ठीक है, यहाँ पर इन सूक्ष्म जीवों का यूज हम किस में कर रहे हैं, मानव कल्याण में कर रहे हैं, और इनका हम फायदा उठा रहे हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो सूक्ष्म जीव है इनका यूज देखेंगे हम अपने अच्छे के लिए, ठीक है, हमारे अच्छे के लिए देखेंगे। तो यहाँ पर भाई मैंने क्या बोला कि पिछले चैप्टर में जब हमने सूक्ष्म जीवों की बात करी थी तो इन्होंने हमसे फायदा उठाया, हमको बीमारी पैदा करी और हमारे अंदर से जितने पोषक तत्व थे ये खा जाते थे। ठीक, लेकिन इस चैप्टर में क्या हम बात करेंगे कि हम मनुष्य ने क्या काम किया, इनसे फायदा उठाया अपने कल्याण के लिए। ठीक है, चलो गिव एंड टेक वाली बात हो जाती है ना कि भाई जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो इन्होंने बुरा किया हमारे साथ, ठीक है, तो इसलिए क्या हुआ, इनके साथ बुरा हुआ और हमारे साथ अच्छा हुआ। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। हाँ चलो बढ़ते हैं आगे। ओके, बात करते हैं चैप्टर का ओवरव्यू। ठीक है, कि चैप्टर का ओवरव्यू क्या है। तो इस चैप्टर में जो जो आप देख सकते हो वो क्या है, हम बात कर रहे हैं। ठीक है, क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर, हम बात कर रहे हैं भाई सबसे पहले घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीवों के बारे में कि ठीक है, सूक्ष्म जीव के बारे में हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर जो सूक्ष्म जीव हैं उनका यूज़ कैसे किया जा रहा है, जैसे जो घर में दूध होता है तो दूध से हम दही बना रहे हैं, इडली है, है ना, इडली या डोसा है, ब्रेड है, कुकीज़ है, टोडी है, पनीर है और चीज़ है। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, सबसे पहले इन सूक्ष्म जीवों का उपयोग हमने किस में किया, हमने किया भाई घरेलू उत्पाद में, ठीक है, यानी कि घर में जो जनरल सी चीजें आती हैं उनके बारे में, ठीक। फिर हमने औद्योगिकरण में सूक्ष्म जीवों के बारे में बात करी, ठीक है, यानी कि इंडस्ट्रियल बेसिस पे, इंडस्ट्रियल लेवल पे हमने इनका यूज किया। उसके बाद क्या किया हमने, उसके बाद हमने वहित मल उपचार, यानी कि जो सीवेज टैंक होते हैं उनको भी तो साफ करना जरूरी होता है, वरना वो घरों में गंदगी फैलाते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर हमने बायोगैस उत्पादन में इनका इस्तेमाल कर दिया और फिर हमने क्या, जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीव, यानी कि हमने हर तरीके से, हर तरीके से इनको निचोड़ डाला और इनका इस्तेमाल कर डाला, है ना। चलो सबसे पहले बात करते हैं घरेलू उत्पाद के अंदर। तो जब घरेलू उत्पाद से पहले हम परिचय जान लेते हैं कि यहाँ पर क्या है। यहाँ पर आप क्या कहोगे कि जीवाणु कवकों के समान सूक्ष्म जीवों को पोषक माध्यम, माध्यमों पर उगाया जा सकता है ताकि वो वृद्धि कर सकें, ठीक है, लेकिन उनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं। सिंपल सी बात है, इनको अपनी जो नेकेड आई है मतलब नग्न आंखों से नहीं देख सकते, ठीक। अब यहाँ पर ये जो बैक्टीरिया है, लैब के अंदर हम क्या काम करेंगे, लैब के अंदर यहाँ पर ये हमने बोला पोषक तत्व, ठीक है, ये जो पोषक माध्यम है, यहाँ पर हम ये जो बैक्टीरिया है इनको एक पेट्री डिश में क्या करेंगे, पोषक मीडियम में हम इनको उगाने का काम करेंगे, ठीक है, और इन सूक्ष्म जीवों का हम फायदा उठाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो अब घरेलू उत्पाद में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या आ रहा है, सबसे पहले हमारे पास आ रहा है दूध, ठीक है, सबसे पहले दूध आ जाता है। तो यहाँ पर हम दूध से क्या बना रहे हैं, दही बना रहे हैं, ठीक है, दूध से क्या बना रहे हैं, दही बना रहे हैं। यहाँ पर क्या होता है, दही में हमको पता है विटामिन, विटामिन, अ, बी ट्वेल्व जो होता है बहुत ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। अब यहाँ कौन सा बैक्टीरिया इस्तेमाल में आता है, सिंपल सी बात है, आप सबको मालूम है, बहुत कॉमन सी चीज़ है, कौन सा बैक्टीरिया यहाँ पे इस्तेमाल में आ रहा है, तो यहाँ पर इस्तेमाल में आता है हमारा लैक्टोबैसिलस, ठीक है, जिसको हम लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया भी कहते हैं, यानी कि इसको हम लैब भी कहते हैं, राइट। अब यहाँ पे क्या होता है, ये एक एसिड जो है, एक एसिड बनाता है, ठीक है। ये एसिड क्या करता है, एक प्रोटीन, दूध में एक प्रोटीन होता है, उस प्रोटीन को फाड़ देने का काम करता है। ये जो एसिड प्रोड्यूस करता है ये बैक्टीरिया, ये क्या काम करेगा, जो प्रोटीन दूध में मौजूद होता है उसको फाड़ने का काम करता है और जिसकी वजह से दही बन जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो दही बन गया है यहाँ पर आपका, आपका से मतलब दूध का दही बन गया है, आपका दही नहीं बना है, वो तो दिमाग का दही होता है, हम कहते हैं दिमाग का दही हो गया, ठीक है। अब आ जाता है कि भाई दही जो है विटामिन ट्वेल्व होता है इसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में, ठीक है। और क्या होता है, पोषक संबंधित गुणवत्ता में सुधार आता है, कहते हैं डॉक्टर के खाने के साथ दही खाओ आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, है ना। यहाँ पर कौन सा सूक्ष्मजीव यूज हो रहा है आपका, लैक्टोबैसिलस हो रहा है, और अन्य जिन्हें सामान्य लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया कहते हैं वो दूध में वृद्धि करते हैं, जिन्हें हम lactic, lactic acid bacteria L A B lab बोला जिनको हमने, ये कहते हैं दही बना देते हैं। उसके बाद ये एक एसिड जो है वो प्रोड्यूस करता है जो दूध में प्रोटीन जो होता है उसको पचा देता है, और जिसकी वजह से क्या हुआ, जिसकी वजह से ये दही में कन्वर्ट हो गया, राइट।
चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पे देखो, अब आता है कि भाई जब हम आटा गूंदते हैं, ठीक है, किस चीज़ का, अगर आप यहाँ पर देख सकते हो तो आपको पता होगा कि मैं एक्चुअली में कौन से आटे की बात कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख के मुझे बता सकते हो कौन से आटे की। यहाँ बिल्कुल सही बोला आपने, इडली डोसे की बात चल रही है यहाँ पे भाई, ये डोसा है। तो यहाँ पर जो डोसे का आटा बनता है उस आटे में क्या करते हैं, दाल चावल होता है, ठीक है, दाल और चावल जो है मिक्स होता है, जिसको हम क्या भिगो के रखते हैं, फिर उसको पीसते हैं, है ना, और फिर उसमें जो है खमन आने तक उसको रखते हैं, ठीक। तो यहाँ क्या होता है, जब डोसा इडली की बात करते हैं तो यहाँ पर एक बैक्टीरिया यूज में आता है जिसको हम कहते हैं न्यूकोनॉस्टॉक, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, न्यूकोनॉस्टॉक बोला। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर जो क्या बोलते हैं एक CO2 gas release होती है, जिस तरीके से आप देख सकते हो ना, ये ऐसे ऐसे गैस रिलीज होती है। लेकिन ये तो हमने तवे पे डाला है इसलिए दिख रहा है। जब ये एक बर्तन में भी होता है ना तो वहां पे भी क्या दिखता है हमको कि उसमें से बुलबुले से उठते हुए दिखते हैं। तो वो जो बुलबुले उठते हुए, तो यानी कि वहां पर CO2 gas release हुई है, ठीक है, यानी CO2 gas जो है उत्पन्न होती है। कारण क्या है इसका, किण्वन, जिसको हम फर्मेंटेशन भी कहते हैं, राइट। चलो अब आता है भाई ईस्ट, यानी कि फंगी, ठीक है, यहाँ पे ईस्ट जो है हमारा फंगी है, और क्या नाम है इसका, सेकेरोमाइसिस सेरेविसल, ठीक है, सेकेरोमाइसिस सेरेविसल। अब यहाँ पे ये क्या काम करता है कि जो ब्रेड का आटा होता है उसको पकाते समय भी CO2 release होती है, इसी वजह से ब्रेड में इस तरीके से आपने देखा है गोल गोल से छेद होते हैं, ब्रेड में क्या होता है, गोल गोल से छेद मौजूद होते हैं, राइट। क्यों होते हैं, क्योंकि जब इसको पकाया जाता है तो यहाँ से CO2 gas क्या होती है, फुर्र से रिलीज हो जाती है, ठीक है, इसीलिए होती है। अब जो बेकर्स होते हैं इस यूज को पारंपरिक पेय में भी यूज करते हैं, जिसको हम टोडी बोलते हैं, ठीक है। अब आ गया पनीर और चीज। आहा, सबको बहुत पसंद है पनीर और चीज, राइट। भाई जब हम पिज्जा खाने जाते हैं तो हम बोलते हैं ना पिज्जा वाले भैया को, भैया अच्छे तरीके से इसमें चीज डाल देना, एकदम भर भर के चीज डाल देना, है ना। बर्गर खाने जाते हैं तो उसमें भी हमको चाहिए, चाहिए होता है भाई, चीज़ चाहिए होता है, पनीर चाहिए होता है, है ना, कि भैया एकदम अच्छे से बढ़िया तरीके से बनाना इसको, है ना। तो बस सबका फेवरेट है पनीर और चीज़। तो ये क्या है, प्राचीन भोज्य पदार्थ है, यानी कि बहुत लंबे टाइम से लोग जो है इसका खाने का यूज़ कर रहे हैं, है ना। इसको तैयार करने में सूक्ष्म जीवों का प्रयोग होता है, हम सबको मालूम है। अब संरचना के आधार पर ये भी अलग होते हैं, सुगंध के आधार पर पनीर और चीज़ अलग होते हैं, और स्वाद के आधार पर भी अलग-अलग होते हैं। यानी कि वन टू थ्री, थ्री टाइप के हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि थ्री टाइप्स होता है जिनके बेसिस पे पनीर या चीज़ जो होता है जिसको हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक। चलो अब आता है स्विस चीज़। स्विस चीज़, आप बोलोगे मैम स्विस चीज़ क्या ये स्विस से है? भाई इसका नाम स्विस चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर सूक्ष्म जीवों का प्रयोग कर, अ, किया जाता है, और यहाँ पर जो सूक्ष्म जीव पाया जाता है उसका नाम क्या है, प्रोपियोनी बैक्टीरिया शार्मिनाई। ये बहुत बार पूछा जाता है, ये जो बैक्टीरिया है इसका नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है कि भाई ये बैक्टीरिया किस में यूज होता है, तो आप क्या बोलोगे, स्विस चीज़ में, ठीक है।
चलो फिर आपका आता है रॉक्यूफोर्ट। रॉक्यूफोर्ट चीज क्या है, कवक यानी कि फंगई इसमें पाया जाता है जिसका नाम है पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्ट, ठीक है। और ये जो चीज है इसमें से क्या है, सुगंध आती है यानी कि खुशबू आती है। देखो कुछ इस तरीके का दिखता है ये, दिखने में थोड़ा अजीब सा लग रहा है कि यार ये काले काले से काले काले से धब्बे क्या है, लेकिन ये बाकायदा बहुत टेस्टी होता है और इसमें से खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, ठीक है। जो लोग खाने के शौकीन हैं इसको एक बार ट्राई ज़रूर करना, ठीक। चलो अब है औद्योगिक उत्पाद में सूक्ष्म जीव, यानी कि भाई हमने घरेलू उत्पाद में इसका जितना भी हम लोग इस्तेमाल कर सकते थे भर भर के किया है, भर भर के इस्तेमाल किया है हमने, इनको निचोड़ डाला, बिल्कुल निचोड़ डाला, ठीक है। अब हम बात करते हैं औद्योगिक उत्पाद में सूक्ष्म जीव के बारे में। तो यहाँ पर जब औद्योगिक उत्पाद में बात करें यानी कि हम इंडस्ट्रीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। इंडस्ट्रीज में इनका यूज क्या होता है, एक बड़े लेवल पे होता है। घर में दही बनाना, इडली डोसे का आटा बनाना, घर में जो हम पनीर बना लेते हैं, ये क्या छोटी छोटी चीज़ें हैं। लेकिन अब हम एक बड़े लेवल पे बात करेंगे कि भाई औद्योगिक में, ठीक है, इंडस्ट्रीज में बात करेंगे। तो यहाँ पर क्या है, अल्कोहल बन रहा है, एंटीबायोटिक बन रही है, रसायन है, एंजाइम है, जैव सक्रिय अणु है, ये सब चीज़ें क्या एक बड़े लेवल की बात हो जाती है। क्योंकि अगर मैं कहूँ अल्कोहल आप घर में बनाते हो तो घर में ही बनाते हो, तो भाई उसके लिए आपको बहुत बड़ा सा एरिया चाहिए होता है जो घर में अल्कोहल बनती है, ठीक है, छोटे मोटे बर्तनों में नहीं बनती है। एंटीबायोटिक, क्या एंटीबायोटिक आप घर में बना सकते हो क्या? अरे मन कर रहा है तो कुकर में एंटीबायोटिक ही बनाऊंगा मैं आज, आज तो मम्मी के कुकर में फोड़ के ही रहूंगा, आज तो मैं एंटीबायोटिक बना के रहूंगा। नहीं भाई, नहीं होता ये सब चीज़ें। केमिकल घर में बनाओगे? नहीं बनाओगे, है ना। एंजाइम घर में बनाओगे? घर में मम्मी जो है ना इतना मारेगी, इतना मारेगी ना, हाँ, एंजाइम बनाओगे घर में, है एंजाइम बनाओगे घर में? चलो आ जाओ। तो जब हम बात करते हैं, हम एग्जाम्पल लेते हैं मादक पेय यानी कि अल्कोहल की और प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक की हम बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों को भाई बड़े पैमाने पे बनाने के लिए यानी कि व्यावसायिक रूप पे जब हम बनाते हैं तो सूक्ष्म जीवों को पैदा करने के लिए हमको ऐसे बड़े बड़े बर्तनों की आवश्यकता होती है, ठीक है। जैसे कि जिन खूब बड़े बड़े बर्तनों की आवश्यकता होती है। कैसे बर्तन होते हैं वो? कुछ इस तरीके से बर्तन पाए जाते हैं, ऐसे करके, ये नीचे ज़मीन से लगे होते हैं और ऊपर ऐसे होते हैं, और यहाँ पे चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ लगी हुई होती हैं। यहाँ सीढ़ियों से चढ़ के ऊपर इंसान यहाँ कोई जाता है, है ना, और यहाँ देखता है कि इसके अंदर क्या चल रहा है। खूब बड़े बड़े बर्तन होते हैं, ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको हम बोलते हैं फर्मेंटर या फिर किण्वक बोलते हैं, राइट। चलो बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, किण्वन यानी कि पेयजल की बात आती है। तो यहाँ पर सवाल आता है कि क्या है। जब मैं कहूंगी क्या है तो कहोगे जैव रासायनिक क्रिया से यहाँ पर इसको बनाया जाता है, ठीक है। फिर ये क्या है, किण्वन। तो खमीर या बैक्टीरिया की क्रिया के कारण एक रासायनिक परिवर्तन होता है, है ना। जो रासायनिक परिवर्तन होता है इसमें बुलबुले बनते हैं या गर्मी पैदा होती है और अल्कोहल बनता है। अब क्या यूज होता है इसमें, तो यहाँ पर अंगूर, जौ, सेब, ये सारे के सारे यूज होते हैं। लेकिन यहाँ पे शर्त ये होती है भाई, ये सारे के सारे ना सड़े हुए होते हैं, खराब होते हैं।
तब जो अच्छे होते हैं ना फल, उनका अल्कोहल कभी नहीं बनता। अल्कोहल किसका बनता है? जो सड़े हुए होते हैं, ठीक है। और इन सब में क्या होता है, अगर अंगूर, जौ और सेब की बात करते हैं तो इनमें शर्करा यानी कि शुगर मौजूद होती है, ठीक है। यही जो शर्करा होती है शराब यानी कि अल्कोहल में बदलती है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है मुझे यहाँ तक समझाओ। क्लियर हो गई है तो थम्स अप दिखाओ फटाफट, ताकि हम आगे बढ़ जाते हैं। मुझे लगता नहीं है कि यहाँ तक समझने में आप लोगों को कोई अभी तक परेशानी हुई होगी, है ना। सब कुछ इतने इजी तरीके से यहाँ पे एक एक वर्ड आपको बोल के समझाया जा रहा है, लिख के समझाया जा रहा है, राइट। चलो बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। देखो अब किण्वन पे तो सड़े हुए फलों की बड़े बड़े जो सड़े हुए फल होते हैं इनको बड़े बड़े बर्तनों में रखा जाता है, ठीक है, रखा हमने, ठीक है ना। अब यहाँ पर सूक्ष्मजीव को जो है, ये जो बड़े बर्तन होते हैं यहाँ पर सूक्ष्म जीवों की वृद्धि कराई जाती है, ठीक है। कौन से सूक्ष्मजीव डाले जाते हैं? कवक डाला जाता है, यानी कि सेक्रोमाइसिस सेरेवेसी डाला जाता है। कौन सा कवक डाला जाता है? सेक्रोमाइसिस सेरेवेसी डाला जाता है। इस चीज को याद रखना। किण्वन के लिए सवाल आता है कि किण्वन के लिए कौन सा कवक डाला जाता है, तो आप क्या बोलोगे? सेक्रोमाइसिस सेरेवेसी डाला जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो सड़े हुए फल होते हैं, जो सड़े हुए फल होते हैं, मैंने क्या बोला, इनमें शुगर होती है, शर्करा होती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि ग्लूकोज होती है, ठीक है। तो ये ग्लूकोज है। अब ये जो ग्लूकोज होती है इसको किण्वित किया जाता है, ठीक है। क्या किया हमने, इसको किण्वित किया। तो कैसे किया भाई, ये जो ग्लूकोज है इसको हमने किण्वित किया यानी कि फर्मेंटेड किया, ठीक है, जिससे हमको इथेनॉल मिल जाता है। जब OH आता है तो OH का मतलब क्या हो गया आपका, इथेनॉल हो गया, ठीक है। आ गई समझ में बात? हाँ, ये रहा अल्कोहल OL। चलो OL का मतलब क्या होता है? हम्म, OL का मतलब होता है इथेनॉल, अल्कोहल, अल्कोहल। चलो अब देखो, सूक्ष्मजीव विशेषकर पूर्व का पूर्व से प्रयोग, पूर्व प्रयोग प्राचीन काल, प्राचीन काल से वाइन, बियर, विस्की, ब्रांडी या रम जैसे पेयों के उत्पादन में किया जा रहा है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए वही ईस्ट सेक्रोमाइसेस सेरेवेसी सामान्यतः ब्रीवर्स ईस्ट के नाम से भी प्रसिद्ध है। यहाँ पर एक बार सवाल आ सकता है कि भाई ब्रीवर्स ईस्ट क्या होता है, तो क्या जवाब दोगे आप? सेक्रोमाइसिस सेरेवेसी को हम ब्रीवर्स ईस्ट के नाम से जानते हैं। ईस्ट द्वारा इथेनॉल उत्पन्न होता है। किण्वन तथा विभिन्न प्रकार के संसाधन कच्चे पदार्थ पर निर्भर करते हैं। वाइन तथा बियर का उत्पादन बिना आवसन के, जबकि विस्की, ब्रांडी तथा रम किण्वन रस के आवसन द्वारा तैयार किए जाते हैं, ठीक है। अब आता है प्रतिजैविक, यानी कि उद्योग में जो हमने यूज किया है वो भी देख लिया है। पहला पार्ट, पहला पार्ट क्या था हमारा किण्वन, दूसरा आ गया प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक। तो यहाँ पर देखो एंटीबायोटिक है ना, दो चीजों से मिलके बना हुआ है।
एक आता है आपका ग्रीक भाषा, एंटी में ग्रीक भाषा का, ग्रीक भाषा में एंटी का मतलब होता है खिलाफ, ठीक है। अगेंस्ट हम कहते हैं ना यार ये हमारा एंटी है, ये हमारा एंटी है, तो एंटी मतलब कि ये हमारे खिलाफ है, हमारा दुश्मन है ये, ठीक है। तो एंटी मतलब हो गया खिलाफ, और बायोटिक का मतलब हो गया जीवन। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं जीवन के खिलाफ, लेकिन किसके जीवन के खिलाफ? जो रोग फैलाने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं उनके जीवन के खिलाफ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, प्रतिजैविक क्या है, सूक्ष्म जीवों के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। बीसवीं शताब्दी में सबसे पहले इसकी खोज हुई थी। हम्म? अब यहाँ पर प्रतिजैविक की जब बात कर रहे हैं तो कौन सा कवक इस्तेमाल होता है? पेनिसिलियम होता है, ये हम सबको मालूम है। अब यहाँ पर एक कहानी होती है जिसके बारे में ये दो चार शब्द लिखे हुए हैं। ये एक पेट्री डिश है, है ना। इस पेट्री डिश को जो हमारे कौन थे, हाँ कौन थे हमारे साहब, बताओ, बताएंगे अभी बताएंगे, नाम भी बताएंगे। तो यहाँ पर हमारे जो साहब थे छुट्टियां मनाने गए थे वैज्ञानिक जी, जब वो लौटे तो उन्होंने देखा कि अरे यार पेट्री डिश के ऊपर तो कुछ अजीब अजीब से स्ट्रक्चर बनने लग गए हैं। वो बड़े शॉक्ड हुए, यार ये क्या चीज़ है। तो वहाँ पर उनको पता चला कि यहाँ पे जो बैक्टीरिया थे वो क्या कर रहे थे, ग्रो कर रहे थे, है ना। और शरीर के बाहर वहाँ पे एक आवरण मौजूद था, ठीक है, और वहाँ पर एक मोल्ड बनने लग गया था, ठीक है। कुछ इस तरीके की चीज़ें उन्होंने नोटिस करी जिनके बारे में अभी हम बात करेंगे। थोड़ा सस्पेंस क्रिएट कर देते हैं ताकि आप लोगों के अंदर भी क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि यार मैम बात क्या कर रही है, क्या बताना चाह रही है मैम, है। देखो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर जो है देखा गया। जब वहां पर उन्होंने इस पेट्री डिश को देखा, इस पेट्री डिश को देखा ना, तो ये जो देखो मोटे मोटे से स्ट्रक्चर दिख रहे हैं आपको, ये मोटे मोटे से स्ट्रक्चर, ये ये रहे, ये वाले पोर्शन है, ये मोटे मोटे से स्ट्रक्चर, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि यार ये अजीब गरीब सी चीज क्या है, अजीब गरीब चीज क्या है। तो इसको फिर उन्होंने क्या किया, माइक्रोस्कोप में टेस्ट करा, ठीक है। तो जब टेस्ट करा तो उनको पता चला ओहो ये तो बहुत ही ज्यादा काम की चीज है भाई, बहुत काम की चीज है। तो यहाँ पर चलो थोड़ा सा जान लेते हैं कि एक्चुअली में मैं किस चीज के बारे में बात करूँ। तो सबसे पहला जो प्रतिजैविक था वो क्या था, पेनिसिलियम था, ठीक है। एंटीबायोटिक्स का यूज क्यों होता है, इसका उपयोग किया जाता है, प्लेग हो गया, काली खांसी हो गई, डिप्थीरिया हो गया, लेप्रोसी हो गई, इनके आ, इनमें जो इनके उपचार में यूज होते हैं यहाँ पर यूज किया जाता है, ठीक है, ओके। अब पहला प्रतिजैविक मैंने बोला पेनिसिलियम है। खोजकर्ता कौन है भाई, हमारे मिस्टर हीरो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब हैं, ठीक है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब हैं। अब प्रतिजैविक जो है ये एक प्रकार का रसायन पदार्थ है जो निर्माण करता है, जिसका निर्माण होता है सूक्ष्म जीवों के द्वारा, ठीक है। और क्या बनाया हमने, पेनिसिलियम बनाया। अब इसका काम क्या है, जो रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी वृद्धि को या तो धीरे कर देना या उनको मार देना या रोक देना, इसका काम है, ठीक है। अब हुआ क्या, देखो हुआ ये कि 1928 की बात है, जो डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे वो क्या है, वो छुट्टियां मनाने कहीं बाहर गए थे अपने परिवार के साथ। उन्होंने क्या किया, एक स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया के पेट्री डिश पर फफूंद उगते हुए पाया। जब वो वापस लौटे तो उन्होंने देखा यार पेट्री डिश के ऊपर ये फफूंद क्या है। तो वो फफूंद क्या था उनका, ये जो वहां पे स्ट्रेप्टोफिलोकोकस बैक्टीरिया था, ठीक है, वो petri dish as it is छोड़ गए थे, ठीक है। जो वो पेट्री डिश आके देखी उन्होंने तो इसके ऊपर जो बैक्टीरिया है इसके ऊपर उन्होंने फफूंद पाया कि भाई यार एक फफूंद नजर आ रहा है, ये क्या है एक्चुअली में। तो इसको उन्होंने मोल्ड बोला। तो उन्होंने जल्दी पहचान लिया कि ये क्या है, मोल्ड है। अपनी आत्मरक्षा के लिए एक रसायन का उत्पादन करता है, ठीक है, जो बैक्टीरिया को मार सकता है, ठीक है। उसने क्या किया, उसको मोल्ड बोला और कहा ये एक रसायन का उत्पाद है जो अपनी क्या कर रहा है, रक्षा कर रहा है, ठीक है, सेल्फ डिफेंस कर रहा है। तो यहाँ पर पेनिसिलियम जो है, पेनिसिलियम नोटेटम नामक मोल्ड से उत्पन्न होता है, इसलिए इसे पेनिसिलिन नाम दिया, करेक्ट। तो इसके पीछे की कहानी है, इस कहानी को याद रखिएगा, इंटरेस्टिंग है, आपको इनका पूरा का पूरा जो है बैकग्राउंड याद हो जाएगा। देखो होता क्या है, जब हम बुक से पढ़ते हैं ना बेटा, तो बुक से पढ़ने में चीजें हमको समझ में नहीं आती हैं, हमको लगता है यार कितना बोरिंग हो रहा है, मजा नहीं आ रहा बिल्कुल। लेकिन वही चीजें जब हमको कोई कहानी बना के सुना देता है ना, तो वो हम बाल जीवन घुट्टी की तरह ना अंदर तक जाता है हमारे, और यहाँ आगे अटक जाता है बिल्कुल, और एकदम समझ में आता है, है ना। चलो तो अब जब एंजाइम, रसायन तथा अन्य जैव सक्रिय अणु की बात होती है तो ये क्या है, ये विशेष प्रकार के रसायन हैं। इनमें कार्बनिक अम्ल आते हैं, अल्कोहल है और एंजाइम है, ठीक है। व्यावसायिक तौर पर तथा औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीवों का इस्तेमाल बड़े पैमाने पे किया जाता है। ये चीज़ हम लोगों ने अभी देख ली है। हम्म, अब कौन कौन से हैं ये देख लेते हैं कि जब हम एसिटिक अम्ल की बात करते हैं तो यहाँ पर एक जीवाणु है क्या, एसिटोबैक्टर एसिटाई। सिट्रिक अम्ल में क्या है भाई, ये कवक है, एस्परजिलस नाइगर, ठीक है। ब्यूट्रिक अम्ल में क्लोस क्लोस्ट्रीडियम ल्यूवाइक्लम, ठीक है, ये जीवाणु है। फिर है आपका लैक्टिक अम्ल, ठीक है, तो यहाँ क्या आ रहा है आपका लैक्टोबैसिलस आ रहा है। फिर लाइपेज आता है, तो इसका प्रयोग किसमें हो रहा है, यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, अपमार्जक सं, संरूपण एवं धुलाई में कपड़ों से तेल के धब्बे छुड़ाने के लिए। यानी कभी कभी आप लोग ड्राई क्लीन पे कपड़े देते हो, ठीक है, ड्राई क्लीन पे जब देते हो तो वो आप कहते हो कि यार ये ना तेल के धब्बे लग गए, इसको छुड़ा देना। तो जब ड्राई क्लीन वाला क्या काम करता है भाई, इसी का लाइपेज का यूज करता है वो तेल के धब्बे छुटाने के लिए, समझ गए आप। हम्म फिर आता है पैक्टिनीज या प्रोटी प्रोटीएनीज। इसका प्रयोग कहाँ होता है, बोतल वाला रस, यानी कि जो आप पैकेट वाला जो है जूस पीते हो ना भाई साहब, ये वही की बात हो रही है, ठीक है, इसका यूज किया जाता है। तो ज्यादा स्वच्छ और साफ रखने के लिए यहाँ पर इसका यूज किया जाता है, राइट। चलो फिर आता है आपका जैव सक्रिय अणु की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर एक चीज आती है थक्का स्फोटन, यानी कि थक्का मतलब क्या होता है, थक्का मतलब होता है क्लॉटिंग। जो ब्लड होता है, ठीक है, जो हमारे कभी चोट लग जाती है, सपोज करो यहाँ मेरे चोट लग गई, खून निकलना शुरू हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद क्या होता है कि यहाँ पर ना जो ब्लड होता है वो जम जाता है, जो हमारा खून है जम जाता है, ठीक है, और खून निकलना बंद हो जाता है। ऐसा ही होता है, है ना, सबके साथ यही होता है। तो यहाँ पर जब हम थक्का स्फोटन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर थक्का स्फोटन से क्या मतलब है, थक्का यानी क्लॉटिंग, स्फोटन मतलब फटना। अब एक, एक बीमारी आती है कि जिसमें ये क्लॉटिंग बनना बंद हो जाती है, ठीक है, क्लॉटिंग नहीं बनती है। और एक में क्या हो रहा है कि भाई एक और एक दूसरा केस किया जाएगा कि कभी भी अपने आप क्लॉटिंग हो जा रही है किसी के भी ब्लड में। तो दो केस आ गए, एक तो क्लॉटिंग नहीं हो रही है और एक क्लॉटिंग अपने आप हो रही है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जो क्लॉटिंग हो जाती है, जो क्लॉटिंग अपने आप किसी में भी शरीर में होने लग जाती है, ठीक है, थक्का बनने लग जाते हैं खून के। तो यहाँ पर एक जीवाणु है स्ट्रेप्टोकोकस, ठीक है, ये प्राप्त किया जाता है स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोइनीस से, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, वहां पर जो थक्का स्फोटन में इसका यूज किया जाता है, यहाँ पर थक्का बन रहा है इसको खोलने के लिए। फिर आ रहा है अंतः प्रतिरोपण यानी कि इम्यूनोसप्रेसिव, ये कवक यूज होता है यहाँ, ट्राइको, ट्राई, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, ठीक है। फिर आता है रक्त कोलेस्ट्रॉल को कम करना, यानी कि कहते हैं ना कि यार हमारे बॉडी में ना कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा हो गया है। बहुत से जो बड़े-बड़े लोग हैं ना, मतलब बड़े-बड़े लोग मतलब उम्र वाले लोग जो होते हैं, वो कहते हैं कि यार हमारे अंदर तो कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है ब्लड में। तो यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं कि ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए कवक का यूज है, ठीक है, जो प्राप्त किया जाता है मोनो, अ, मोना, मोनस्कम, अ, परप्यूरियस, ठीक है, जो किससे मिलता है, जो क्या काम करता है, सटेनिन का प्रयोग करते हैं हम जिसे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दो चीजें दिखाई दे रही हैं, इन दो चीजों में क्या डिफरेंस है और क्या समानता है मुझे ये बताओ। हम लोगों ने अपना दूसरा पार्ट भी कंप्लीट कर लिया है कि भाई साहब हमने घरेलू उपचार, घरेलू उपचार कह रही हूँ, घरेलू यूज देख लिए हैं। फिर हमने क्या देखा है, हमने यहाँ पर, अ, औद्योगिक में भी देख लिया इनका यूज किया। तीसरा क्या है यार, झोपड़ी है, घर है, धुआं निकल रहा है, गंदगी निकल रही है, ऐसी यहाँ बिल्डिंग्स हैं, धुआं निकल रहा है, ये गंदगी निकल रही है, ये पानी है, क्या है ये सब समझ में नहीं आ रहा है। कौन बता सकता है मुझे, बताओ, बता सकता है कोई? हम्म, बोलो। चलो जिनको मालूम है वेल एंड गुड, जो समझ गए हैं, जो नहीं समझे हैं मैं उनको बता देती हूँ कि भाई यहाँ पर मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि जो फैक्ट्रीज हैं, जो घर हैं, यहाँ से क्या निकलता है, गंदा पानी निकल रहा है, गंदगी निकल रही है, तो उसको भी तो साफ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो भाई हमने यहाँ पर भी इन सूक्ष्म जीवों को नहीं बख्शा। हमने बोला हम यहाँ पे भी तुमको यूज करेंगे भाई, तुमने हमें बीमारी फैलाई कैसे, तुम्हें ऐसे तो नहीं छोड़ेंगे हम। तो यहाँ पर भी हमने इनका इस्तेमाल कर डाला और यहाँ पर हमने इनको घिस घिस के घिस घिस के घिस घिस के अच्छे से यूज कर डाला, ठीक है। देखो अब यहाँ पर जब हम वहित मल की बात कर रहे हैं तो वहित मल यानी कि जिसको हमने क्या बोला, सीवेज बोला, ठीक है। इसमें क्या होता है, Microorganisms का हम यूज करते हैं, ठीक है। उपचार मतलब भाई ट्रीटमेंट होना, किसी चीज का आ, सही करने के लिए इस्तेमाल करना चीजों का, ठीक है। अब चाहे घर हो, उद्योग हो, यहाँ से निकलने वाला गंदा पानी जो होता है उसको हमने क्या बोला, सीवेज बोला। इनको हमने क्या बोला, सीवेज बोला। इन सीवेज का हमको क्या करना है, ट्रीटमेंट करना है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर आपके किचन है, किचन में से बर्तन साफ होते हैं तो पानी निकलता है गंदा। बाथरूम है, आप नहाते हैं, ठीक है, कपड़े धुलते हैं तो साबुन का पानी निकलता है, ठीक है, टॉयलेट है तो मलमूत्र है, ठीक है, गंदा पानी निकलता है। तो अल्टीमेटली सारी की सारी चीज़ें क्या कर रही हैं, जाके पानी में बाहर मिल जाती हैं और क्या करती हैं, गंदगी फैलाती हैं। सेम वही होता है कि उद्योगों की बात करते हैं तो गंदा पानी जो उद्योग होते हैं गंदा पानी छोड़ देते हैं, राइट। तो इनके बारे में हम बात करते हैं, चलो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो वहित मल उपचार में सूक्ष्म जीवों की हम बात कर रहे हैं। तो प्रतिदिन नगर एवं शहर से क्या व्यर्थ जल की एक बहुत बड़ी मात्रा जो होती है वो पैदा होती है। मतलब चाहे गांव हो, शहर हो, ठीक है, गंदा पानी निकलने में कोई भी कमी नहीं छोड़ता है, हर कोई करता है, ठीक है। अब व्यर्थ जल का प्रमुख घटक मनुष्य का मलमूत्र है। नगर के इस व्यर्थ जल को वहित मल भी कहते हैं, ठीक है। यानी कि जो गंदा पानी घर से आ रहा है, ठीक है, या उद्योगों से आ रहा है, तो उसको भी हमने क्या बोला, उसको हमने क्या बोला, वहित मल बोला। अब इसमें क्या होते हैं, कार्बनिक पदार्थ की बड़ी मात्रा तथा सूक्ष्म जीव क्या होते हैं यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखो जब वहित मल की बात कर रहे हैं तो वहित मल उपचार में दो तरीके से होता है। एक आता है आपका प्राथमिक, जिसको हम प्राइमरी ट्रीटमेंट बोलते हैं, ठीक है, इसको आप बोलोगे प्राथमिक उपचार, ये क्या है आपका प्राइमरी ट्रीटमेंट, ठीक है। दूसरा आ गया आपका द्वितीयक यानी कि सेकेंडरी, ठीक है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट, राइट। तो ये आपका पहला आएगा प्राथमिक यानी कि प्राइमरी ट्रीटमेंट और दूसरा क्या है आपका द्वितीयक यानी कि सेकेंडरी ट्रीटमेंट। तो जब प्राथमिक उपचार की यहाँ पे बात करते हैं तो सूक्ष्म जीवों का यहाँ पर उपयोग नहीं होता है, ठीक है, यहाँ पर सूक्ष्म जीवों का उपयोग यहाँ नहीं हो रहा है। यहाँ पर ये जो वहित मल है, ठीक है, घर नालों से आ रहा है, ठीक है, जिसमें मिट्टी भी है, पॉलीथिन भी है, कपड़ा भी है, रेत भी है, पत्थर भी है, सारी की सारी चीजें यहाँ पर आती हैं। जब मैं द्वितीयक की बात करती हूँ यानी कि सेकेंडरी ट्रीटमेंट की बात कर रही हूँ तो यहाँ पर सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर इनको साफ एक बड़े लेवल के ऊपर किया जाता है, ठीक है, यहाँ पर एक बड़े लेवल पे होता है इसीलिए, ठीक है।
चलो इसको समझते हैं। तो मैंने बोला कि जो वहित मल है, ठीक है, वो घर और नालों से आता है, जिसमें मिट्टी, पॉलिथीन, कपड़ा, रेत आदि ये सब कुछ होते हैं। सबसे पहले इनको क्या करते हैं, यहाँ पर देखो मैंने आपको पूरे तरीके से समझाने की कोशिश करी है, डायग्राम मैंने बना के रखा है कि आपको डायग्राम बनाने में समय बर्बाद ना कर पाए हम लोग, है ना, सिर्फ और सिर्फ समझे, सिर्फ और सिर्फ समझे कि हाँ मैम क्या बताना चाह रही हैं। तो यहाँ पर समझो कि ये पहला टैंक है, ठीक है, ये पहला टैंक है। इसमें हमने क्या किया, जो घर है, नाले हैं, उद्योग है, वहां से जो वहित मल था हमने उसको यहाँ डाला। अब जब यहाँ पे डालोगे तो यहाँ पे जब डालोगे तो यहाँ पर एक छलनी जैसी कोई चीज़ लगी होगी, जैसे आप घर में चाय पत-, चाय छानते हो, ठीक है, तो यहाँ पे छलनी की ज़रूरत होती है चाय छानने के लिए, तो वैसे ही यहाँ पर गंदगी को छानने के लिए छलनी की ज़रूरत होती है। तो पहला प्रोसेस यहाँ पर आता है आपका निस्पंदन, ठीक है, जिसको हम फिल्ट्रेशन कहते हैं, ठीक है, हमने क्या बोला, फिल्ट्रेशन बोला। तो यहाँ पर जब ये चीज़ें डाली जाती हैं तो छलनी क्या करती है, ये बड़े-बड़े जो चीज़ें होती हैं, बड़े-बड़े कौन सी चीज़ें हो गई यहाँ पे, कपड़ा हो गया, पत्थर हो गए, पॉलीथिन हो गई, ठीक है, बड़ी-बड़ी चीज़ें हैं, तो ये यहाँ पर अटक जाएंगी और नीचे क्या जाएगा, नीचे आपका पानी चला जाएगा, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या हुआ हमारा, फिल्ट्रेशन का, हमने फिल्टर कर ली हैं चीज़ें, राइट। सेकंड क्या हुआ हमारा कि यहाँ पर जो भारी चीज़ें थी ना, मिट्टी थी, छोटे-छोटे कंकड़ थे, वो क्या हो गए, सेडिमेंटेशन आ जाएगा, यानी कि नंबर टू वाला प्रोसेस आएगा, अवसादन। पहले ही टैंक में दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है निस्पंदन, एक होता है अवसादन, याद रखना, फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन। तो यहाँ पर क्या होगा, ये अवसादन नीचे हो जाएगा, रेत, मिट्टी और प्राथमिक आपंक, ये सब चीजें क्या होंगी, अशुद्ध जीवाणु है ना, ये यहाँ बैठ जाएंगे नीचे, इनका सेडिमेंटेशन हो जाएगा, यानी कि अवसादन हो जाएगा। फिर यहाँ जो पानी होगा वो जाएगा आपका सेकंड वाले टैंक में, ये नंबर वन टैंक है, नंबर टू में जाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, ये जो पानी यहाँ जाता है, इस पानी को हम बोलते हैं बाह्य स्रावी या प्लावी बोलते हैं इसको, ठीक है। आप इसमें दोनों में से कुछ भी बोल सकते हो, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी, बाह्य स्रावी या प्लावी बोलोगे। ये यहाँ आ गया सेकंड टैंक में। अब जो सेकंड टैंक में ये पानी आ गया है, इस पानी में कार्बनिक अशुद्ध सूक्ष्मजीव भी मौजूद हैं इसमें, ठीक है। अब ये जो टैंक है आपका, ये टैंक कैसा है, ये वायवीय टैंक है, यानी कि एरोबिक टैंक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक पतली सी नलिका होती है जहां से ऑक्सीजन को अंदर एंटर कराया जाता है। अब इस ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर एक सूक्ष्म जीव है, बहुत खुश है ये, आहा बोलेंगे यहाँ तो भैया खाने के लिए बहुत सारी है, है ना, आज तो पार्टी हो जाएगी, आज तो हमारे मजे आ गए, फ्री फंड में बहुत सारा खाना खाने को मिल गया है। तो ये क्या करेंगे, ये, ये जितने भी कार्बनिक पदार्थ हैं, अशुद्धियां हैं, ठीक है, सूक्ष्मजीव हैं, ये जो सूक्ष्मजीव हैं, ये इन सब चीजों को क्या करेंगे, घपड़ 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 करके खा जाएंगे, खा जाएंगे और खा खा के ऐसे मोटू हो जाएंगे ना, है ना। तो ये मोटू होके क्या करेंगे, नीचे बैठ जाएंगे टैंक में, नीचे बैठ जाएंगे। तब ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे फ्लॉक्स, यानी कि ये बना लेंगे कवकीय जाल, फ्लॉक्स कहलाएंगे, ठीक है। ये खा खा के इतने मोटू हो गए कि देखो नीचे बैठ गए, फिर कह रहे कहाँ जाऊं मैं, मैं तो चल ही नहीं पा रहा हूँ। हम्म, अब, अब यहाँ से ये वाला जो पानी है वो जाएगा इधर तीसरे टैंक में, ठीक है। तो ये जो फ्लॉक्स है, ये फ्लॉक्स जो है यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो तीसरे वाले में जल भी आ गया और फ्लॉक्स भी आ गया। यहाँ पे हमारे पास वायवीय थे सूक्ष्मजीव, लेकिन ये वायवीय सूक्ष्मजीव यहाँ पहुंच गए हैं, ठीक है। अब यहाँ क्या होगा, अवायवीय सूक्ष्मजीवों को डाला जाएगा। अब ये अवायवीय सूक्ष्मजीव है, बोलेंगे हाँ ये तो खा खा के इतने मोटे हो गए, हिल भी नहीं पा रहे, चलो चल के इन पे अटैक कर लेते हैं। फिर क्या करेंगे, ये ये आके इन पे अटैक करेंगे, ठीक है, और इनको घपड़ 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 करके क्या करेंगे, सब कुछ खा जाएंगे, ठीक है, इनको खा जाएंगे। और इस पानी को क्या करेंगे, बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर देंगे। और उसके बाद यहाँ से जब ये जल और फ्लॉक्स खत्म हो जाएगा तो साफ पानी जो होगा यहाँ से कहाँ छोड़ा जाएगा, ये साफ पानी नदी में छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो इसको भूलना नहीं है भाई साहब, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, याद रखना बिल्कुल, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, बिल्कुल भी नहीं मिस करना है, राइट। चलो हुफ, यहां पर एक शब्द आता है फिर भाई बीओडी। बीओडी क्या होता है, बायोलॉजिकल, हाँ बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड हो जाता है। यानी कि हम इसको कैसे समझेंगे, हमने बोला ये एक लीटर पानी है, इसमें कार्बनिक पदार्थ मौजूद है, तो यहाँ पर हम वायवीय सूक्ष्म जीवों को क्या करेंगे, एंटर कराएंगे, और यहाँ पर ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या होगा, ऑक्सीकृत हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा देखो कि जब एक लीटर पानी में मौजूद कार्बनिक पदार्थ ऑक्सी कार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत करने के लिए वायवीय सूक्ष्मजीव द्वारा प्रयोग की गई ऑक्सीजन की मात्रा जो होती है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, बीओडी बोलते हैं, ठीक। अब देखो, अंतः विसर्जन से पूर्व वहित मल का उपचार मल संयंत्र में किया जाता है ताकि वो प्रदूषण मुक्त हो जाए। जल का उपचार प्रति प्रतिपोषित सूक्ष्मजीव से किया जाता है जो वही आ, क्या बोलते हैं, प्राकृतिक रूप से वास करते हैं। यह उपचार दो चरणों में पूरा किया जाता है, प्राथमिक और द्वितीयक। ये मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता चुकी हूँ, प्राथमिक और द्वितीयक, ठीक है। अब आता है प्राथमिक उपचार, जिसके बारे में मैंने बताया था। मूलभूत रूप से उपचार इस पद में वहित मल से बड़े छोटे कणों का निस्पंदन तथा अवसादन द्वारा भौतिक रूप से अलग किया जाता है। इनको अलग अलग चरणों में अलग किया गया है। शुरुआत में तैरते हुए कूड़े करकट को अनुक्रमक निस्पंदन, यानी कि जो पहला वाला था, इससे हटा दिया जाता है। इसके बाद शीत वालुकाश्म को अवसादन द्वारा निष्कासित किया जाता है, ठीक है। सभी ठोस जो प्राथमिक आपंक नीचे बैठ के बैठे कण हैं वो प्लावी बहिःस्रावी का निर्माण करते हैं, ठीक है। बहिःस्राव को प्राथमिक निस्पंदन टैंक से द्वितीयक उपचार के लिए ले जाया जाता है। ये देखो कहाँ गया, यहाँ से बाह्य स्रावी है ना, यहाँ से ये यहाँ आ गया, ठीक है।
अब प्राथमिक बाह्य स्राव को बड़े बड़े भाई <laughs> बड़े वाले टैंक्स में से गुजारा जाता है, जहाँ लगता है कि यंत्र रूप से ये क्या है, बिल्कुल हिल जाता है। जब एकदम भारी भरकम कोई चीज़ वहां पे डाली जाती है तो वो क्या होता है, हिल जाता है और वायु को उसमें डाला जाता है, ठीक है। अब इसे लाभदायक वायु बनाम जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी प्रबल सशक्त वृद्धि होती है यहाँ पर, ठीक। वृद्धि के दौरान ये सूक्ष्म जीव वही जो क्या बोलते हैं, क्या बोला जाता है उनको, टैंक जो होते हैं उसमें उपस्थित कार्बनिक पदार्थों पदार्थों के प्रमुख भागों की क्या करता है, खपत करता है, यानी खाना शुरू कर देता है। बाह्य स्रावी के बीओडी को महत्वपूर्ण रूप से घटाने लगता है। ऑक्सीजन की उपयोग मात्रा कहते हैं जिसको हम, तो यहाँ जीवाणु द्वारा एक लीटर पानी में मौजूद कार्बनिक पदार्थ की खपत कर उन्हें ऑक्सीकरण कर देते हैं। वहित मल का तब तक उपचार किया जाता है जब तक कि बीओडी घट ना जाए, ठीक। जल के एक नमूने में सूक्ष्मजीव द्वारा ऑक्सीजन के उदाहरण की दर मापन बीओडी परीक्षण से की जाती है, ठीक है। और अप्रत्यक्ष रूप से जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों का मापन ही क्या है, बीओडी कहलाता है। जब जो व्यर्थ जल है उसका बीओडी अधिक होगा तो इसकी प्रदूषण क्षमता कैसी हो जाएगी, हाँ अधिक होगी। चलो अब यहाँ पर दो प्लांट लगाए गए हैं भाई इस साफ सफाई के लिए। एक तो गंगा एक्शन प्लान है हमारे पास, ठीक है, और एक दूसरा यमुना एक्शन। तो आपसे बहुत बार इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है कि कौन से दो प्लान हैं जो साफ सफाई के लिए नदियों के लिए चलाए गए हैं, तो आपको याद रखना है एक गंगा एक्शन प्लान है और एक यमुना एक्शन प्लान है, ठीक है, नदियों के लिए जो चलाए गए हैं। अब ये सारी वही चीजें हैं जो मैंने आपको वर्बली बोल के यहाँ पर समझाई हैं यहाँ पर, ठीक है। फिर भी बता देती हूँ एक बार, कोई बात नहीं। व्यर्थ जल और वहित मल बीओडी प्राप्त मात्रा में घट जाए तब वही स्राव को निस्पंदन टैंक में भेज देते हैं। यहाँ पर जीवाणु का झुंड मिलता है, है ना, अवसाद में परिवर्तित करते हैं। ये ये क्या है, सक्रिय आपंक कहलाते हैं। छोटे छोटे भाग होते हैं, वायवीय टैंक में भेज दिया जाता है। उसके बाद फिर वहां पर जीवाणु जो होते हैं, जो अवायवीय आपंक होते हैं, संपचित्र एनारोबिक स्लज डायमेस्टर में जाते हैं, ठीक है। वहां पे क्या होता है, प्लस मौजूद जीवाणु और कवक होते हैं, जो क्या होते हैं वो जो यहाँ पर जो कवक हैं, है ना, मौजूद, तो जीवाणु उनको खा जाते हैं। जब पानी स्वच्छ होता है उस समय एक गैस रिलीज होती है। कौन सी गैस रिलीज होती है, C H four S two sulphide और सी ओ टू, ठीक है। ये देखो यहाँ दिखाती हूँ, देखो यहाँ जब पानी स्वच्छ हुआ, हमने बोला कि अवायवीय सूक्ष्मजीव से इन्होंने जो है फ्लॉक्स को खा लिया था, तब इस बीच क्या हुआ था, जब ये पूरा कार्यक्रम चल रहा था तो चुपके से कुछ गैसों ने मौका मार लिया, चुपके से कुछ गैस यहाँ से रिलीज हो गई, इन सबसे बच के C H four S two S two S, ये गैस यहाँ पर क्या हो गई, रिलीज हो गई।
अब ये जो गैस रिलीज हुई तो इन गैस का यूज किया है, हाँ, इन गैसों का यूज किया है। इन गैसों का यूज होता है भाई बायोगैस में। ये बहुत ज़्यादा ज्वलनशील होती हैं और ऊर्जा के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलो अब देखो बायोगैस के उपचार में सूक्ष्म जीव की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है भाई, इतना जान लो कि आप सबने गोबर का नाम तो सुना ही है। गोबर कहाँ से आता है? गोबर आता है शाकाहारी जीवों से, है ना। तो जो शाकाहारी जीव यानी कि वो शाकाहारी खाना खा रहे हैं, तो जो आ, फूल फल पत्तियां हैं उनमें क्या होगी? उनमें सेल्यूलोज होता है, है ना। अब सेल्यूलोज होता है यानी कि इनके गोबर में भी सेल्यूलोज पाया जाएगा। तो भाई यहाँ पर जो इनका रुमेन होता है, ठीक है, उसमें जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया मौजूद होता है। तो ये जो सूक्ष्म जीव है इसका कार्य क्या है? हाँ, ये कार्य करते करते क्या करता है, पाचन के दौरान गैस रिलीज करता है, ठीक है, C H four, H two, H two S और सी ओ टू जो मिलकर क्या बनती है, बायोगैस मिलती बनती है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो बैक्टीरिया है, कौन सा बैक्टीरिया है आपका? ये बैक्टीरिया है मिथेनोबैक्टीरिया, ठीक है। जब ये मिथेनोबैक्टीरिया और जब समूह में होते हैं ये मिथेनोबैक्टीरिया तो मिथेनोजन कहलाते हैं। जब अकेला है तो मिथेनोबैक्टीरिया, समूह में है तो मिथेनोजन कहलाएंगे। अब यहाँ पर सेल्यूलोज का पाचन का कार्यक्रम चलता रहता है, चलता रहता है इसके रुमेन में, ठीक है। अब, अब ये देखो, अब हमने क्या बोला कि यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को याद रखना है आपको कि भाई ज़मीन के नीचे ना इस तरीके से टैंक बना दिए जाते हैं, ठीक है। टैंक बनाया, ये ऊपर से इस तरीके से एक ढक्कन होता है, इसके अंदर ये 10 से 15 सेंटीमीटर होता है नीचे से, ठीक है, ज़मीन के। पानी और गोबर दोनों डालते हैं और इसको क्या है, हिलाया जाता है, चाहे डंडे से हिलाओ या कैसे हिलाओ, इसको हिलाया जाता है, मिला दिया जाता है। फिर इसको पहुंचाया जाता है दूसरे वाले टैंक में। हम्म यहाँ गोबर, पानी प्लस जीवाणु यहाँ पर मौजूद होते हैं और ऊपर इस तरीके से ना एक चिमनी सी निकाल देते हैं यहाँ पर। अब जब गोबर, पानी और जीवाणु मिलते हैं, यानी कि मिथेनोजन यहाँ पे मिल रहे हैं, क्योंकि गोबर के अंदर मिथेनोजन थे, है ना, तो मिथेनोजन तो यहाँ पे होंगे ही। तो यहाँ जब तीनों चीजें मिलती हैं तो यहाँ पर क्या हुआ, गैस रिलीज हो रही है C H four, H two, H two S, C O two. अब ये गैस जो है, ये ही गैस क्या है आपकी, बायोगैस कहलाती है। जो यहाँ पर इस तरीके से चिमनी से निकाल देते हैं और ये कहाँ पहुँचती है, ये घरों तक पहुँच जाती है। गांव में लोग आज भी इस तरीके से बायोगैस बना के इनका यूज करते हैं, है ना। अब यहाँ से जो ये सब घुल मिल गया है उससे क्या बना, स्लरी बन जाता है। अब स्लरी बनता है तो ये तीसरे वाले उसमें आ जाता है। अब यहाँ पे जो स्लरी है ये क्या है, उर्वरक है, ठीक है। तो ये जो उर्वरक है क्या है, जैव उर्वरक है, ठीक है, जो खाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, किसमें, खेती में, ठीक है। चलो अब थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो बायोगैस एक प्रकार से गैसों का मिश्रण है, सूक्ष्मजीवी सक्रियता द्वारा उत्पन्न होते हैं। वृद्धि और उपाय के दौरान सूक्ष्मजीव विभिन्न किस्म के गैसीय अंतिम उत्पाद उत्पन्न करने करते हैं। जो गैस उत्पादन होती है सूक्ष्मजीव में द्वार खपत किए गए कार्बनिक पदार्थ पर द्वारा खपत किए गए कार्बनिक पदार्थ पर निर्भर है। जैसे कि उदाहरण के लिए जब गीले आटे का किण्वन, पनीर निर्माण तथा पेयों के उत्पादन में CO2 gas जो है रिलीज होती है, ठीक है, तो मुख्य रूप से वही उत्पादन होता है, ठीक है, कि CO2 gas की ही मुख्य रूप से उत्पन्न होती है। जबकि कुछ बैक्टीरिया जो सेलुलोज पदार्थों पदार्थों प्रति अवायवीय रूप से होते हैं, वो CO2 और H2 के साथ बड़ी मात्रा में मीथेन भी बनाते हैं। सामूहिक रूप से इन्हें जी, इन जीवाणुओं को मिथेनोजन कहते हैं, इन जीवाणुओं को मिथेनोजन कहते हैं और सामान्य जीवाणु मिथेनोबैक्टीरियम कहलाता है। आपकी बुक में कुछ इस तरीके से दिया हुआ होगा, ठीक है। डंग वाटर यहाँ पर आके मिल जाता है, ये बीच वाले में आ जाता है डाइजेस्टर में, ठीक है। यहाँ पर क्या है, गैस रिलीज होती है, गैस यहाँ से घरों में पहुंच जाती है और स्लज यहाँ पर आ जाता है, यानी कि जो उर्वरक होता है, जैव उर्वरक, वो यहाँ पे आ जाता है। अब जीवाणु पशुओं के रुमेन में पाए जाते हैं, जो मैंने बताया अभी, रुमेन में सेलुलोज पदार्थ की एक बड़ी मात्रा होती है, ये भी बताया मैंने। रुमेन में जीवाणु सेलुलोज को तोड़ने में सहायता करते हैं और पशुओं के पोषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, राइट। इस प्रकार पशुओं के मल जिनमें सामान्यतः, जिसे सामान्यतः गोबर कहते हैं, ये जीवाणु प्रचुर संख्या में पाए जाते हैं। कौन से? मिथेनोजन पाए जाते हैं। इनका प्रयोग बायोगैस को बनाने में किया जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपकी बुक में देखो दिया हुआ है। बायोगैस संयंत्र एक टैंक होता है जिसमें अपशिष्ट तथा गोबर शामिल होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये बनाने को आता है, तो इसको आप अच्छे से बनाना सीख लीजिए। बायोगैस प्लांट बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। पांच नंबर में आता है कि उसकी सचित्र वर्णन कीजिए। इस टैंक के ऊपर एक ढक्कन रखा जाता है और भी सक्रियता के कारण टैंक में गैस बनती है। गैस के कारण ढक्कन जो होता है, ढक्कन ढक्कन ऊपर उठ जाता है। बायोगैस संयंत्र में एक निकास होता है जो एक पाइप से जुड़ा रहता है। आप देख सकते हो गैस निर्गम जहां लिखा है। इस पाइप की सहायता से आसपास के घरों में क्या होता है, बायोगैस की आपूर्ति की जाती है, ठीक है। पादप रोगों तथा पीड़कों के नियंत्रण के लिए जैव वैज्ञानिक विधि का प्रयोग ही जैव नियंत्रण कहलाता है। आधुनिक समाज में ये समयोचित रसायन कीटनाशक तथा पीड़कनाशियों के बढ़ते हुए प्रयोग की सहायता से की जाती है। रसायन मनुष्य तथा जीव जंतुओं के लिए बहुत ही विषैला और हानिकारक है। ये हम सब लोग जानते हैं कि भाई जो केमिकल्स होते हैं कि वो केमिकल्स अगर खेती में डाले जाएं, ठीक है, फसलों में डाले जाएं, तो ज़्यादा डल जाए तो फसलों को नुकसान पहुंच जाता है। बरसात हो जाए तो वो पानी समुद्र में या कहीं नदी नालों में चला जाता है, तो वहाँ जो जीव होते हैं उनके लिए हानिकारक है। खाने में मिल के आ जाए तो हमारे लिए हानिकारक है, अल्टीमेटली सबके लिए हानिकारक है। ये पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है ज़मीन खराब होती है, ठीक है, आपका पॉल्यूशन भी हो जाता है, है ना। और जो वाटर पॉल्यूशन भी फैलाते हैं, क्योंकि जो उसके अगर पानी में चले गए तो वहाँ जो जीव मर जाएंगे तो पॉल्यूशन फैल जाएगा वहाँ पे भी। सब्जियों और फसलों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। खरपतवार नाशक प्रयोग खरपतवार को हटाने में किया जाता है और ये हमारी मृदा को प्रदूषित करते हैं। अब आता है पीड़क तथा रोगों का जैव नियंत्रण, ठीक है। तो कृषि में पेड़ को लगाने की विधि, रसायनों के प्रयोगों की विधि, रसायनों के प्रयोग की विधि, रसायनों दो बार लिखा गया, अच्छा दो बार लिखा गया, तुलना में प्राकृतिक परभक्षण पर ज्यादा निर्भर करती है। जैविक किसान के अनुसार जैव विविधता ही स्वास्थ्य की कुंजी है। भूदृश्य पर जितनी अधिक किस्म होगी उतनी ही अधिक स्थायित्व प्रदान करेंगे। अंतः जैविक किसान एक तंत्र को विकसित करने के लिए कार्य करते हैं, जिनमें जो कीट को यहाँ पर क्या कहते हैं, पीड़क भी कहते हैं, ठीक है। ये देखो, अब यहाँ पर समझो कि जैव नियंत्रण की बात कर रही है तो जैव नियंत्रण में यानी कि यहाँ पर हम कीटों का यूज कर रहे हैं, हम कीड़े मकोड़े यानी कि इंसेक्ट का यूज कर रहे हैं। ये इनकी प्रकृति है, इनको हम ऑर्डर नहीं दे रहे हैं या इनको हम सिखा नहीं रहे, ये इनका नेचर है, ये करेंगे ये काम अपने नेचर के हिसाब से। तो ऐसे कीट खा जाते हैं जो फसलों, सब्जियों या फल को, ठीक है। ये जो कीट हैं ये ऐसे कीट को खाते हैं जो फसलों को, सब्जियों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट आते हैं, एक तो भृंग आ जाता है, एक ड्रैगन फ्लाई आ जाता है, ठीक है। तो देखो, एक तो ये आपको भृंग मिल जाएगा जिसको हम क्या कहते हैं, लेडी बग कहते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, एफिड होता है, इसको बीटल भी कहते हैं। दूसरा आपके पास ये, जिसे मुझे नहीं पता आप लोग क्या बोलते हैं अपनी भाषा में, पर हम, मैं इसको बचपन में हेलीकॉप्टर बोलती थी, ठीक है। तो भृंग जिन पर लाल तथा काली धारियां पाई जाती हैं तथा व्यांत पतंग क्रमशः एफिडो तथा मच्छरों से छुटकारा दिलाने में अत्यंत ही लाभप्रद है, ठीक है। यहाँ सूक्ष्म जीव जी जो है जीव नियंत्रण कारक प्रश्न है वह है कि बैक्टीरिया बैसिलस थुरिंजिएंसिस का प्रयोग बटरफ्लाई कैटरपिलर को मारने में किया जाता है या उसको नियंत्रण करने के लिए किया जाता है। तो पहले हम बैक्टीरिया की बात करें तो बीटी बैक्टीरिया की बात करते हैं। तो बीटी का मतलब होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। ये क्या करता है, ये अटैक करने का काम करता है बटरफ्लाई कैटरपिलर के ऊपर। ये जो बटरफ्लाई कैटरपिलर होता है ये फसल को नुकसान पहुंचाता है, ये फसलों को नुकसान पहुंचाता है। तो ये जो ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस है ये इस कैटरपिलर के ऊपर जाके अटैक करता है और उसको मार देता है। कैसे? ये इसके पेट में जाएगा, है ना, और पेट में जाके क्या करेगा, ये एक्टिव हो जाता है, है ना। देखो अब ये जो बैसिलस है ये क्या काम करता है, एक प्रोटीन बनाता है जिसको हम कहते हैं क्रायो प्रोटीन, ठीक है। ये कैसा है, विषैला होता है, है ना, और एक इनएक्टिव फॉर्म में होता है ये। जब तक कि इस कैटरपिलर के पेट में नहीं पहुंचेगा तब तक ये इनएक्टिव फॉर्म में होगा, लेकिन जैसे ही ये इसके पेट में पहुंच जाएगा ना ये एक्टिव हो जाएगा। और जो उसकी आंत होती है वो क्या होती है, फट जाती है, जिसकी वजह से ये क्या होता है, मर जाता है, ठीक है। फिर कवक आता है यानी ट्राइकोडर्मा आ जाएगा आपके पास। तो ट्राइकोडर्मा क्या करते हैं, इसको हम मिट्टी में मिला देते हैं और जड़ के ऊपर ये कवच बना लेता है, है ना, और क्या कीट से सुरक्षा प्रदान करता है। हमने कहा ये एक फसल है, है ना। अब लाल लाल रूट है और जो सफेद सफेद है ये क्या है, ये लाल वाली रूट है, है ना, और सफेद सफेद क्या है, कवच है, और नीले नीले क्या है, ये कीट है, नीले नीले कीट है, ठीक है। अब ये जो फसल है तो यहाँ पर देखो कीटों ने क्या किया, इसकी जड़ को खा लिया, ठीक। लेकिन जहां पे मैंने ट्राइकोडर्मा मिला के डाला है वहां जो व्हाइट व्हाइट है ये क्या है, कवच बना दिया है मैंने कि देखो ये जड़ के ऊपर कवच बन गया है और ये जो कीट है ये बाहर ही है इसके और इसको नुकसान नहीं पहुंचा पा रहे हैं, ठीक है। चलो फिर आता है आपका वैल्यूलोवायरस, ठीक है। किसके सदस्य हैं ये, ये है न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रोसिस वायरस के हैं, ठीक है। ये सुरक्षा करते हैं पादपों की। हो तो आज के तो आज की तारीख के साथ क्या है, अगर जीवन को देखें तो पता चलता है कि पर्यावरण प्रदूषण चिंता का एक मुख्य कारण है। कृषि उत्पादन की बढ़ती हुई मांग को लेकर रसायन उर्वरक को पूरा करने के लिए प्रदूषण को रोकना महत्वपूर्ण है, रोकना महत्वपूर्ण है। शुष्क बीजाणु सुगंधित थैली के रूप में उपलब्ध रहते हैं जिन्हें पानी में मिला दिया जाता है। मिश्रण को दोषपूर्ण पादप जैसे सरसों का समूह, फल, वृक्ष जिनकी पत्तियां कीट लार्वा द्वारा खा ली गई हैं उन पर छिड़काव किया जाता है। लार्वा की पाचन नली में विष निकलता है, ठीक है, और लार्वा की मृत्यु हो जाती है। जीवन भी रोग कैटरपिलर को मार देता है, ठीक है, लेकिन अन्य कीटों को यह हानि नहीं पहुंचाता है, सिर्फ और सिर्फ कैटरपिलर के ऊपर यह हानिकारक है। लगभग पिछले दशक में अनुवांशिक अभियांत्रिकी की विधियां विकास से वैज्ञानिक बेसिलस थुरिंजिएंसिस टॉक्सिन जीन के पदार्थों में पहुंचा सकते हैं। ऐसे पादप पीड़ित द्वारा किए गए आक्रमण के प्रति प्रतिरोधी है। बीटी कॉटन जिसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है। बीटी कॉटन का नाम आप लोगों ने सबने सुना है, ठीक है। अब जैव वैज्ञानिक नियंत्रण के तथा कवक ट्राइकोडर्मा का उपयोग पादप रोगों के उपचार में किया जाता है। ट्राइकोडर्मा प्रजाति एक मुक्त जीवित कवक है, है जो मूल पारिस्थितिक तंत्र में क्या करती है, समांतर रूप से पाई जाती है। बहुत से पादप रोग जनकों के प्रभावशाली जीवन नियंत्रण कारक होते हैं। अब आता है वैक्यूलोवायरसेस, ऐसे रोगजनक हैं जो कीटों तथा संधिपादों पर हमला करते हैं, ठीक है। ये क्या काम करते हैं, संधिपाद क्या होते हैं, जिनके पैर क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, ठीक है, तो उनके ऊपर हमला करते हैं। अब ये न्यूक्लियस जीन के अंतर्गत आते हैं। यह विषाणु प्रजाति विशेष संग्रह स्पेक्ट्रम कीटनाशक चारों के लिए जो होता है अति उत्तम माना गया है। ऐसा प्रदर्शित किया जाता है कि भाई इन पादप, ये जो पादप हैं, स्तनधारी हैं, पक्षी हैं, मछलियां हैं, यहाँ तक कि लक्ष्य विहीन जो कीट है पर किसी प्रकार का हानिकारक प्रभाव नहीं डालता है ये, ठीक है। ये सिर्फ उनके ऊपर हानिकारक प्रभाव डालता है जिनको यहाँ पर ये पर्टिकुलरली जिसके लिए डाला गया है, ठीक है। अब आता है कि भाई जैव उर्वरक का मुख्य स्रोत जीवाणु, कवक तथा साइनोबैक्टीरिया होते हैं, है ना। फलीदार यानी कि जिनको हम लेग्यूमिनस प्लांट बोलते हैं उनकी बात चल रही है यहाँ पर। तो इनकी जड़ में क्या होता है, इनकी जड़ में छोटे छोटे नोट्स होते हैं, हम लोगों ने जिसके बारे में बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, छोटे छोटे नोड्यूल्स होते हैं। हम्म अब ग्रंथियों का निर्माण राइजोबियम के सहजीवी संबंध द्वारा होता है। ये जो जीवाणु होता है राइजोबियम, ये क्या करता है, ये क्या करता है, जो आपके एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन मौजूद है उस नाइट्रोजन को क्या करेगा, पकड़ लेगा, ठीक है, और क्या करेगा, उसका स्थिरीकरण करता है, यानी कि उसका फिक्सेशन कर देता है, फिक्स कर देता है उसको, जिसका जिसका यूज कौन कर रहा है, जिसका यूज कर रहे हैं पादप हमारे, ठीक है। तो जीवाणु जो वायुमंडल नाइट्रोजन को स्थिरीकरण कर देता है और कार्बनिक रूप में परिवर्तित कर देता है। पादप इसका प्रयोग पोषण के रूप में करते हैं। साइनोबैक्टीरिया सुपोषित सूक्ष्म जीव है जो जलीय तथा स्थलीय वायुमंडल में विस्तृत रूप से क्या है, पाया जाता है। इसमें बहुत से वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकृत कर सकते हैं, जैसे कि एनाबीना का नाम आप लोगों ने सुना है, नॉस्टॉक का नाम आप लोगों ने सुना है, ऑसिलेटोरिया का नाम भी आप लोगों ने सुना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज है कि धान के खेत में साइनोबैक्टीरिया महत्वपूर्ण जैव उर्वरक की भूमिका निभाता है। ये कभी कभार पूछ लिया जाता है कि धान के रूप में ऐसा कौन सा बैक्टीरिया है जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसको हम कहते हैं साइनोबैक्टीरिया, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, चलो अब इसको समझते हैं। जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्मजीव की बात ही चल रही है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है। यहाँ पर जो जैव उर्वरक है ना, मृदा में मिला दिया जाता है, यानी मिट्टी में मिला दिया जाता है, है ना। उर्वरक क्षमता जो होता है उसको ये क्या करते हैं, बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है, ओके। अब यहाँ जो सूक्ष्मजीव है दो तरीके के हैं, एक मुक्त जीवी होते हैं, ठीक है, और दूसरे क्या होते हैं, सहजीवी होते हैं। मुक्त जीवी यानी कि जो फ्री होते हैं, जो बिल्कुल फ्री रहना पसंद करते हैं, है ना, और सहजीवी मतलब कि जो साथ में रहते हैं और जिंदगी बिताते हैं अपनी, ठीक है। चलो, तो मुक्त जीवी की जब मैं बात करती हूँ तो मृदा में क्या है, स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं। जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल लेती हूँ एजिटोबैक्टर बैक्टीरिया का और एजोस्पाइरलम बैक्टीरिया के बारे में, ये दोनों क्या करते हैं, ये दोनों काम करते हैं भाई, जो नाइट्रोजन होता है हमारे वायुमंडल में, हमारे एटमॉस्फेयर में, उसको क्या करते हैं, फिक्स कर देते हैं, यानी कि उसका स्थिरीकरण कर देते हैं, राइट। फिर सहजीवी की बात करते हैं तो यहाँ पे सह मतलब क्या हो गया, साथ, और जीवी मतलब जीव, यानी कि दोनों जीव क्या है, साथ में रह रहे हैं, ठीक है, एक संबंध में रह रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है, संबंध होते हैं इनके बीच में। तो जैसे कि फसलों की जड़ों में कुछ जीव पाए जाते हैं, है ना, जैसे कि मैंने अभी राइजोबियम के बारे में आपको बताया था, तो फसलों की जो जड़ होती है वहां पे कुछ जीव पाए जाते हैं। ये भी क्या काम करेंगे, सेम वही काम करते हैं, जो वायुमंडल में आपकी नाइट्रोजन मौजूद होती है उसको क्या करते हैं, फिक्स करने का काम करते हैं। और जब वो प्लांट की जड़ों में क्या होता है, फिक्स हो जाती है, तो प्लांट उस नाइट्रोजन को अपने लिए यूज करता है, अपने पोषक तत्वों के लिए यूज करता है, राइट। देखो यहाँ राइजोबियम का एग्जाम्पल दिया है मैंने। फिर कुछ क्या दलहनी फसलें होती हैं, ठीक है, जहां ये पाया जाता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग, फिक्सिंग करता है वहां पे। फिर हमारा एक कवक आता है जिसका नाम क्या आपका माइकोराइजा आता है, ठीक है। तो सारी की सारी चीजें क्या है आपके सहजीवी के अंदर आ जाती है, राइट। तो ये दोनों क्या है, ये मुक्त जीवी और सहजीवी, इनके बीच में डिफरेंसेस करके भी आप अच्छे तरीके से लर्न कर सकते हो। हम्म?
चलो, तो कवक पादपों के साथ सहजीवी संबंध स्थापित करता है। ग्लैमरस जीन्स के बहुत से सदस्य माइक्रोराइजा बनाते हैं। संयोजन में कवकीय सहजीवी मृदा से फास्फोरस का अवशोषण करके उसे क्या करते हैं, पादपों में भेजते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया था। ठीक, तो ऐसे संबंधों से युक्त पादप कई अन्य लाभ जैसे कि मूल व तोड़ रोगजनक के प्रति प्रतिरोधकता बनाते हैं, लवणता तथा सूखे के प्रति सहनशीलता तथा कुल वृद्धि और विकास को क्या करते हैं, प्रदर्शित करने का ये काम कर देते हैं। साइनोबैक्टीरिया, जिसका नाम आप बहुत बार सुन चुके हो, जैसे मैंने अभी बताया धान के खेत में इसका बहुत ज्यादा यूज होता है। तो साइनोबैक्टीरिया क्या है, सुपोषित सूक्ष्म जीव है जो जलीय तथा स्थलीय वायुमंडल में एक विस्तृत रूप से पाया जाता है, यानी कि बहुत अच्छे अमाउंट में पाया जाता है। इन्हें बहुत से वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकृत कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी क्या बताया आपको, एनाबीना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया। ठीक है, फिर वही चीज कि धान के खेत में इसको पाया जाता है। ठीक, और इसी के साथ क्या हो गया, हमारा लेक्चर यहाँ पे बिल्कुल खत्म हो गया, दी एंड हो गया। ठीक है, मैंने पूरी कोशिश करी है कि पूरा चैप्टर आपको शॉर्ट में और एक क्रिस्पी तरीके से समझाने की, ठीक है, कि आपको फटाफट से वो चीज़ें समझ में आ जाए। उम्मीद करती हूँ कि इसको समझने में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा, साथ साथ आसानी भी हुई होगी। ठीक है, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सबसे अपने अगली क्लास में। तब तक के लिए मजे कीजिए, अपना ख्याल रखिए और खूब सारी पढ़ाई करते रहिए। टाटा।